हेलो दोस्तों, welcome back to archaeological point. मैं Sohan गुप्ता इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि जो आपने एग्जाम दिया है Assistant Archaeologist का, ठीक है, तो उसका जो है कि मार्क्स आप लोग का आ चुका है। जो कि आप लोग बहुत सारे कमेंट कर रहे हैं कि मेरा जो है आ, किसी का एक सौ बासठ सही है, किसी का एक सौ बावन है, किसी का एक सौ बत्तीस है, एक सौ दो है, ऐसे करके आप लोग बहुत सारे चीज़ें शेयर कर रहे हो, राइट। तो आपको ये जानना है कि कितना मेरिट लास्ट टाइम बना था, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि इस बार कितना बनने की पॉसिबिलिटी है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ये जो वैकेंसी आई थी दो हज़ार सोलह में, टोटल पोस्ट कितने थे, चौवालीस थे, फोर्टी फोर, ठीक है। टोटल सिलेक्शन जो है फोर्टी फोर लोग का हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, कि टोटल जो सिलेक्शन हुआ है फोर्टी फोर लोग का हुआ है, है ना। और टोटल अप्लाई कितने लोगों ने किया था, लगभग पाँच सौ साठ लोगों ने, है ना। हालांकि पाँच सौ सड़सठ के आसपास थे, पाँच सौ साठ यहाँ विजिबल दिख रहा है, तो आप इसको देख लीजिए, इतने लोगों ने अप्लाई किया था। तो हो सकता है कि इस बार जो हज़ार लोगों ने किया हो, या हो सकता है पंद्रह सौ लोगों ने किया हो, या दो हज़ार लोग भी हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। तो हमारा ये पॉइंट ये है गाइस कि लास्ट टाइम जो मेरिट बना था आज से आठ साल पहले, वो कितना बना था। तो देखो यहाँ पे जैसे कि जो अनरिजर्व कैटेगरी है, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी की जो मेरिट बनी थी हाईएस्ट कितनी थी, एक सौ सैंतीस, वन हंड्रेड थर्टी सेवन जो है हाईएस्ट मैक्सिमम जो गया था वो गया था एक सौ सैंतीस अनरिजर्व। अच्छा, अनरिजर्व का क्या मतलब होता है, ये बात पहले आप समझ लीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होता है। अनरिजर्व का मतलब ये होता है कि जो किसी का रिजर्व ना हो, ठीक है, वो सीट ना तो जनरल का होगा, ना तो एससी का होगा, ना ओबीसी का होगा, उस पर कोई भी आ सकता है जिसका मार्क्स अच्छा हो, ठीक है, वो अनरिजर्व में आ सकता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे अनरिजर्व है तो अनरिजर्व में सीटों पर जो है कि काफ़ी लोग फिल हुए हैं, ठीक है। लेकिन इसी में अगर आप देखोगे तो इधर आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे एक ओबीसी कैटेगरी का स्टूडेंट है, इसका भी अनरिजर्व में हुआ है, ठीक है, दिख रहा है आप लोग को। इधर एससी का है, इसका भी अनरिजर्व में हुआ है, बात समझ रहे हैं। तो इनके मार्क्स के ऊपर डिपेंड करता है, अगर इनकी मार्क्स ज़्यादा अच्छी रहेगी S C S T O B C की, तो ये लोग अनरिजर्व कैटेगरी में एंट्री ले लेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। तो खैर अभी हम देखते हैं कि जो अनरिजर्व कैटेगरी इसका जो मिनिमम है वो कितना गया है। तो गाइस इसका मिनिमम गया है, ठीक है, मैक्सिमम इसका गया है जो है वन थर्टी सेवन, और मिनिमम देख लेते हैं, जो मिनिमम अनरिजर्व का गया है वो कितना गया है। मिनिमम अनरिजर्व का गया है आपका नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, कितना गया है नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। अगर आपको यहाँ दिख रहा हो ये, हालांकि ओबीसी का बंदा है पर ये अनरिजर्व में क्वालिफाई हुआ, तो अनरिजर्व का हम मान रहे हैं कि नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव जो है लास्ट टाइम जो है मिनिमम था, ठीक है, इतना पॉइंट ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं ओबीसी का, ठीक है, ओबीसी का जो है कितना गया है। देखिए ओबीसी तो यहाँ पे अनरिजर्व में हो गया है, तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे, बस ध्यान रखिएगा, इसका अनरिजर्व में हुआ है, ओबीसी में नहीं हुआ है, ठीक है, अनरिजर्व में हुआ है। तो ओबीसी का कितना गया है, ओबीसी गया है नाइन्टी एट पॉइंट फाइव, कहाँ पे है ओबीसी का, हाँ यहाँ पे है, देखो ओबीसी का यहाँ पे गया है 98.5, जो कि हाईएस्ट गया है, मतलब कि मोटा मोटा आप निन्यानवे मार्क्स कह सकते हो कि हाईएस्ट गया है। जबकि अगर हम ओबीसी का अगर मिनिमम मार्क्स देखें तो कितना है, ओबीसी का जो मिनिमम है वो है आपका 81.5। कहाँ पे है 81.5, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको दिख रहा होगा ओबीसी का जो मिनिमम मार्क्स है कितना गया है, 81.5 गया है ओबीसी का मिनिमम। अब आपके माइंड में आएगा कि अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो आपका कितना मतलब कि जा सकता है, ठीक है। तो ओबीसी को और ईडब्ल्यूएस को आप समकक्ष मान के चलो, थोड़ा बहुत अंतर होगा तो ईडब्ल्यूएस का नीचे मेरिट आएगा। जैसे अगर आप मान के चलो कि अगर ओबीसी का 100 है तो ईडब्ल्यूएस का बहुत होगा तो पंचानवे होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा अंतर होने की संभावना नहीं है, पाँच मार्क्स का अंतर ऊपर नीचे हो सकता है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में, ठीक है। अब हम एससी का देखते हैं, जो एससी है, एससी का जो हाईएस्ट गया है कितना गया है, एससी का जो हाईएस्ट मार्क्स है गाइस ना, वो गया है आपका 102 के आसपास। कहाँ पे है, हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है एससी जो है ना, ये एससी कैटेगरी के स्टूडेंट है और इनका एससी में ही कितना गया है, 102 मार्क्स गया है, जो कि हाईएस्ट है। एससी कैटेगरी के एससी में इनका सिलेक्शन भी हुआ है, 102 मार्क्स इनके हैं, ठीक है। मोटा मोटा 102 आप मान के चलिए लास्ट टाइम था, है ना। और मिनिमम कितना है एससी कैटेगरी का वो देख लीजिए, एससी का है 79.5, दिख रहा है आपको यहाँ पे 79.5 गया है एससी कैटेगरी का मिनिमम मार्क्स है ये, क्लियर है। इसके बाद हम लोग देखते हैं एसटी का कितना गया है, तो एसटी का जो मैक्सिमम मार्क्स गया इसमें वो है आपका 79.5, ठीक है। ये वाला जो है एसटी का कितना गया है, ये हाईएस्ट है 79.5, जबकि जो मिनिमम मार्क्स है वो है आपका 76.5। तो ये जो मेरिट गई है बहुत ज़्यादा नहीं गई, तो बहुत कम गई है। जबकि अगर हम बात करें आर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड की, ठीक है, यूबीसी कैटेगरी में हैंडीकैप्ड थे तो इनकी जो है कि सिर्फ 70 मार्क्स इनको लगने का सिलेक्शन हो गया है। तो लास्ट टाइम गए जो मेरिट गई है ये तो बहुत कम है, ठीक है। इस बार कितना आ सकता है ये मैं कुछ नहीं कह सकता, बट मैं हाँ मैं मुझे मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि मेरिट बढ़ेगी, कितनी बढ़ेगी कितनी घटेगी ये मैं कुछ नहीं बोल सकता। हालांकि पेपर ईजी था, ठीक है। तो आप इसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगा लो, ठीक है, कि कितना हो सकता है। अगर हम अगर अंदाज़ा लगाएं तो जो उस समय का हाईएस्ट है, हो सकता है कि वो इस बार का मिनिमम हो, ऐसा हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि इतने ही मार्क्स में सबका हो जाए, ये भी हो सकता है। अब डिपेंड करता है कि जो स्टूडेंट अप्लाई किए हैं, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, वो किस लेवल के थे, ठीक है। अगर उन्होंने ज़्यादा क्वेश्चन किए होंगे तो उनका होगा। बात समझ पा रहे हो आप? तो मेरिट तो बढ़ेगी गाइस, इसमें कोई दो राय नहीं है, बट आप आगे देख लेना अपने हिसाब से जो भी आपको सही लगे, ठीक है। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।